पहले एलएलबी की पढ़ाई और फिर हैंडराइटिंग विशेषज्ञ और ग्राफोलॉजी की डिग्री भी हासिल करना, उसके बाद फाइनली चोर बन जाना। अजीब नहीं लगा आपको ये सुनकर? जी हाँ, इतना पढ़ा लिखा होने के बाद भी चोरी को पेशा बनाने वाले धनी राम मित्तल का नाम तो आप जानते ही होंगे। जो नहीं जानते उनको इस वीडियो के जरिए पता चल जाएगा और जो जानते हैं वो धनी राम के बारे में कुछ ज्यादा जान जाएंगे। धनी राम मित्तल को भारत का सबसे शातिर चोर माना जाता है। ये चोर धोखाधड़ी से दो महीने तक जज की कुर्सी पर बैठकर फैसला भी सुनाता रहा। अब ऐसे शख्स को शातिर दिमाग चोर नहीं कहेंगे तो और क्या कहेंगे। धनी राम मित्तल ने 25 साल की उम्र में ही चोरी को अपना पेशा बना लिया था। 1964 में पहली बार पुलिस ने उसे चोरी करते पकड़ा। फिलहाल अभी उसकी उम्र है करीब इक्यासी साल। हालांकि अब किसी को भी ये नहीं पता कि ये चोर कहाँ है और कैसा है। अच्छा, जो खास बात है वो ये कि चोरी के इतिहास में धनी राम मित्तल सबसे ज्यादा बार गिरफ्तार किया गया है। आखिरी बार उसे साल 2016 में चोरी करते गिरफ्तार किया गया। हालांकि वो पुलिस को चकमा देकर भाग गया था। अब कहते हैं कि धनी राम अब तक करीब 1000 से ज्यादा गाड़ियां भी चोरी कर चुका है। धनी राम मित्तल से जुड़ी एक बड़ी इंटरेस्टिंग स्टोरी है, वो भी जान लीजिए। वो दो महीने तक जज की कुर्सी पर बैठकर फैसला सुनाता रहा और इसके बारे में किसी को पता नहीं था। दुनिया में ऐसा कारनामा शायद ही किसी ने किया हो। दरअसल उसने फर्जी कागजात बनाए और उसे हरियाणा के झज्जर कोर्ट के एडिशनल सेशन जज को करीब दो महीने की छुट्टी पर भेज दिया। उनके बदले वो खुद जज की कुर्सी पर बैठ गया। कहा जाता है कि इन दो महीनों में उसने 2000 से ज्यादा अपराधियों को जमानत पर रिहा किया था, लेकिन कईयों को उसने अपने फैसले से जेल भी भिजवाया था। हालांकि बाद में मामले का खुलासा हुआ तो वो पहले ही वहां से भाग चुका था। इसके बाद जिन अपराधियों को उसने जमानत पर रिहा किया था उन्हें फिर से पकड़कर जेल में डाल दिया गया। ऐसे कई किस्से हैं धनी राम के बारे में जिनको आप जानना चाहते हैं तो अमर उजाला की पेज पर जरूर विजिट कीजिए।
डाउनलोड करें अमर उजाला ऐप और पाएं खबरें लगातार।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप फेसबुक पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।